Hello friends, welcome to your channel electrical Padhai. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जो सिंबल बने होते हैं हमारे SMARTPHONE के CHARGER के ऊपर, उसका मतलब क्या होता है। ठीक है, उसका मतलब तो हमने कभी जानने की कोशिश ही नहीं की होगी, क्योंकि हमें लगता है ये तो बेकार है, मतलब हमारा फ़ोन चार्ज हो रहा है, हमारा मतलब बस सिर्फ फ़ोन चार्ज करने तक ही होता है। हमने कभी अपने CHARGER को पढ़ा नहीं होता कि उसका मतलब क्या है। जिसके ऊपर symbols बने होते हैं, होम सिंबल होता है, डबल स्क्वायर सिंबल होता है, उसका मतलब हमने कभी जानने की कोशिश ही नहीं की होती। मैंने अभी आपको आगे स्क्रीन में CHARGER शो कर दिए हैं, उसमें आप एक बार खुद समझने की कोशिश करना कि उसका मतलब है क्या। एटलीस्ट वीडियो देखने से पहले उसका मतलब समझना, उसके बाद अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप इस वीडियो को आगे देखना। ठीक है, इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको कितना पता है और कितना नहीं पता है। I hope आप में से 90% लोगों को इसका मतलब पता नहीं होगा, क्योंकि हमने कभी ध्यान से देखा ही नहीं होता। एक्चुअली जो ये symbols है ना, वो सभी मैंने हमारे ओरिजिनल चार्जर्स के ऊपर ही देखे और वहीं पे होते हैं। और हमारे जो डुप्लीकेट CHARGER जो भी है सेलर्स होते हैं, वो बनाते ही नहीं इस symbols को, क्योंकि वो इतना ध्यान नहीं देते CHARGER बनाते समय, वो बस अपना काम कंप्लीट करते हैं। उनका मतलब नहीं होता कि हमें प्रोटेक्शन उसको देनी है नहीं देनी है। अब जो ओरिजिनल CHARGER होता है उसके ऊपर आपको बहुत से symbols देखने को मिलेंगे, वो मैं आपको दिखाने जा रही हूँ अब। ठीक है, देखिए सबसे पहले होता है ये डबल स्क्वायर सिंबल होगा, आपको दिखेगा, सब ओरिजिनल चार्जर्स पर ये सिंबल होता है। और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है कि डबल इंसुलेटेड, ये क्या है हमारा डबल इंसुलेटेड है। और इसमें क्या होता है, इसमें जो एसी है और हमारे डीसी है, दोनों क्या होते हैं, आइसोलेटेड हैं। क्या है, आइसोलेटेड। ठीक है, एसी का कनेक्शन डीसी के साथ नहीं है। एसी जो होती है हमारी ऐसे होती है, डीसी उसको चार्ज करके देती है। ठीक है, हमारी बैटरी को चार्ज करने के लिए हम सभी को पता होता है। और उसके बाद क्या है, इसके पीसीबी जो होती है ना, इसमें यूज़ की जाती है। पीसी के ऊपर जो हमारे कैपेसिटर लगे होते हैं, रजिस्टर लगा होता है, बहुत सारी चीज़ें लगी होती है, ट्रांसफार्मर भी लगा होता है इनफैक्ट, है ना। तो वो क्या होता है, इसमें कम से कम वायर यूज़ होती है, बहुत वायर जो होती है ना हमारी बहुत कम यूज़ होती है। और जो पीसीबी हमारी होती है ना, वो उसमें सर्किट जो होता है अपने आप ही डिज़ाइन किया होता है। हम देखते हैं ना, वायर्स नहीं बनी होती ऐसी, सर्किट के अंदर ही कुछ बना होता है, वो हमारे उन्होंने अंदर ही बना के रखा होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, कनेक्शंस हमारे होते हैं इनबिल्ड होते हैं, हमें बाहर से वायर उसके घुमा घुमा के लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। ठीक है, और जो मैंने बताया ना इनपुट और आउटपुट का, इसका बहुत प्रोटेक्शन बहुत हमें अच्छे से देता है। कैसे प्रोटेक्शन देता है मैं आपको बताती हूँ कि डबल इंसुलेशन है, इसका मतलब है कि अगर इसकी कोई अंदर की वायर अगर लग जाती है, टच हो जाती है ना बॉडी को, तो ये हमें शॉक नहीं देगा। ये हमारे ऐसे प्रोटेक्शन के लिए काम करता है। किसके लिए काम करता है भाई दोस्तों, ये प्रोटेक्शन के लिए काम करता है हमारी। और क्या है, लोकल CHARGER जो होता है उस पर ये साइन नहीं मिलता हमें। जो लोकल CHARGER होते हैं वहाँ पे हमें साइन नहीं मिलता, क्योंकि वो हमें प्रोटेक्शन देते नहीं ये वाली। ठीक है, और उसमें क्या होता है कि हमारी जब ये प्रोटेक्शन ही नहीं है तो हमारे क्या करंट लगने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। और इसमें क्या होता है, फॉल्ट होने पर करंट लग जाता है हमें। लोकल चार्ज में होता है, अगर फॉल्ट आएगा ना तो हमें कई बार CHARGER से करंट लग जाता है। इसका मतलब क्या है कि हमें ना इसको अर्थ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कई चार्जर्स में, मतलब हमें अर्थ करने की सब बिल्कुल ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। और मैं आपको और चीज़ बताती हूँ, बस नॉर्मली ये है कि हमारे शॉक लगने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। और इसके अलावा हमारे पर क्या होता है, हर्ट्ज शो इतने 50 to 60 hertz show हुई हैं CHARGER पे। इनपुट भी हमें शो की होती है, हमने कितने कौन सी कंडीशन में से यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने CHARGER शो किया तो वहाँ पे सप्लाई दिखाई हुई है उन्होंने, जैसे फ्रीक्वेंसी शो की है 50 to 60 hertz तक ये यूज़ हो सकता है, क्योंकि हमारे इंडिया में जो है वो फ्रीक्वेंसी तो 50 हर्ट्ज है, बाहर भी हम इतने मतलब आउट ऑफ इंडिया अगर हम कहीं और देश में जाते हैं वहाँ पे भी हम इस CHARGER को यूज़ कर सकते हैं। 60 हर्ट्ज है ना, इसीलिए यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसके 60 हर्ट्ज है। उसके बाद हम क्या बात करें, इनपुट सप्लाई। इनपुट सप्लाई क्या लिखी हुई है, 200 से 220 वोल्ट जो हम इसे दे सकते हैं, ठीक है। 200 भी दे सकते हैं, 220 से ज़्यादा नहीं, 200 से कम नहीं देना। एम्पियर रेटिंग करंट कितना होना चाहिए इसका, 0.4 एम्पियर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आगे के लिखा हुआ made in India. Made in India का मतलब क्या है कि ये नहीं कि इसके सारे कंपोनेंट जो कैपेसिटर है, रेजिस्टर है, सब इसके इंडिया में ही है, नहीं, कई इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी होते हैं। आउटपुट इसकी हमेशा डीसी होते हैं, याद रखना, क्योंकि बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें डीसी वोल्टेज चाहिए होती है, ठीक है। और उसके बाद क्या है, मैन्युफैक्चरिंग जो है वो हमेशा शो की होती है, किस कंपनी का है, मैन्युफैक्चरिंग का जो ब्रांड होता है वो शो किया होता है। उसके अलावा हम फालतू की बातें छोड़ के हम सीधा अगला सिंबल की बात करती हूँ मैं, ठीक है। पहला सिंबल हो गया हमारा डबल इंसुलेशन वाला symbol. Second symbol is about, ये हमारा सिंबल होता है ये। Can you guess which symbol is this? अब मैं आपको बताती हूँ। We mostly सब इसे वी ही पढ़ते हैं, बट नो, ये क्या हमारा रोमन का 5 होता है। जिसको भी रोमन आती है उसे पता होगा इतना तो कि ये 5 लिखा होता है, जो हमारी क्या बताता है, पावर सप्लाई की एफिशिएंसी बताता है ये हमें, ठीक है। क्या बताता है हमें, पावर सप्लाई की एफिशिएंसी बताता है। कहीं पे ये 4 हो सकती है, 6 हो सकती है, 5 हो सकती है, ठीक है। ये पावर लॉस के अकॉर्डिंग होती है, जो चेंज होती रहती है। और इसके बाद क्या है, इसकी रेटिंग, इसकी एफिशिएंसी शो कितनी है। जैसे हम फ्रिज देखते हैं, हमारे रेफ्रिजरेटर होते हैं, हमारे एसी होते हैं, उनके ऊपर स्टार रेटिंग होती है, कोई 4 स्टार वाला फ्रिज, 5 स्टार वाला फ्रिज, ऐसे होता है ना। वैसे इसकी मोटर की एफिशिएंसी लिखी होती है, वैसे इसकी एफिशिएंसी है वो 5, जिसे हम 5 बोल देते हैं, 5 जो वी भी बोल देते हैं, ये 5 हो सकता है, 6 हो सकता है, 4 हो सकता है। यूरोपियन में जो है हमारा वो मोस्टली 5 ही यूज़ होता है, कहीं कहीं पे उन्होंने 4 भी लिखा होता है, क्लियर। और उसके बाद हम नेक्स्ट सिंबल आपको बताते हैं, आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना हो ले लो आप। और उसके बाद नेक्स्ट सिंबल आपको मैं बता देती हूँ। नेक्स्ट सिंबल is ये होम वाला सिंबल है, आपको शो हो गया होगा वैसे तो, फिर मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ, इसलिए आपको बना के दिखा देती हूँ कि आपको कोई भी क्वेरी ना रहे इसके बाद भी, ठीक है ना।
ये क्या है, इसका मतलब आपको पहले ही पता होगा कि क्या दिख रहा है आपको, होम दिख रहा है ना। इसका मतलब है कि हमें इसे इंडोर में ही यूज़ करना है, आउटडोर हम इसे नहीं यूज़ कर सकते। क्यों नहीं यूज़ कर सकते? देखो भाई, हम होम में ही इसे CHARGER को क्यों यूज़ करें, बाहर क्यों नहीं यूज़ करें, मैं भी आपको बताती हूँ क्यों नहीं यूज़ कर सकते हम। देखिए, जहाँ पे हाई वोल्टेज है, हाई करंट है, ठीक है, वहाँ पे हम इसे नहीं यूज़ कर सकते। अदरवाइज़ जो टेम्परेचर है अंदर का, जो CHARGER है उसका टेम्परेचर है वो बिगड़ सकता है और उसके बाद क्या हमारे कैपेसिटर वगैरह फट सकते हैं, हमारा CHARGER सही से काम नहीं करेगा, ठीक है ना। तो उसके लिए क्या होता है कि ये होम वाला सिंबल है कि इसे इंडोर ही यूज़ करना है, हम आउटडोर नहीं यूज़ कर सकते हैं। Clear friends? और उसके बाद क्या है, मैं आपको और बताती हूँ। अगला सिंबल होता है ये सिंबल। ये सिंबल आपको CHARGER पे मोस्टली देखने को मिलेगा। इसके ऊपर जो है क्रॉस किया होता है, है ना फ्रेंड्स, क्रॉस किया होता है। ये मैं आपको सिंबल बता देती हूँ, ये VEEE के अकॉर्डिंग होता है, waste of electrical and electronic equipment. Clear? इसका मतलब क्या, आपका CHARGER मोस्टली ख़राब हो जाते हैं ना, हम उन्हें क्या करते हैं, डस्टबिन में फेंक देते हैं कि भाई हमारे ये काम का नहीं रहा। क्या आपको लगता है कि उसके सभी के सभी इक्विपमेंट फेल हो गए? नो, उसके सभी इक्विपमेंट नहीं फेल होते, एक आधा इक्विपमेंट जो बच ही जाएगा, मतलब जितना मर्जी ख़राब हो जाए, कभी बच जाता है कभी नहीं भी बचता। मतलब मोस्टली हमारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जो होते हैं वो रीयूज़ हो जाते हैं या रिसाइकल हो सकते हैं अगर हम उनकी रिपेयर कर दें, ठीक है। तो हमें क्या है, इसे डस्टबिन में नहीं फेंकना है। हमें क्या करना है, जहाँ से हमने सेल किया था ना वहीं पे हम रिटर्न कर सकते हैं कि वो इनके अंदर वाले जो इक्विपमेंट्स हैं ना वो उन्हें रीयूज़ कर सके, ठीक है ना। और इसे हमने फेंकना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बने इस हिसाब से होते हैं कि हम उन्हें रिसाइकल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम इसे झंझट ही समझते हैं कि क्यों भाई, हम क्यों दोबारा से इतना दिमाग ख़राब करेंगे, जाके वापस करेंगे। लेकिन प्लीज़ फ्रेंड्स इसे अंडरस्टैंड कीजिए कि हमें अपनी ड्यूटी निभानी है इसे रिसाइकल करके, ठीक है। और उसके बाद एक और सिंपल होता है, ये भी आपको सभी CHARGER पर देखने को मिलेगा। इस तरह से कुछ होता है ना, इसके ऊपर रेटिंग होती है IS की, IEC की, और रजिस्ट्रेशन नंबर होता है इसका, है ना। और इसके अलावा क्या होता है, मॉडल नंबर भी हमारा लिखा होता है, ठीक है। मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ। ये क्या होता है, इसका सिंबल होता है कि जो जितनी भी ऊपर प्रोटेक्शन है ना उसके निकलने के बाद ही ये प्रोटेक्शन इसकी चेक की हुई है। ये क्या शो करता है हमें, ये हमें प्रोवाइड करता है कि हमारी प्रोटेक्शन कितनी है। इसको सर्टिफिकेशन मार्क होती है कि ये ओरिजिनल है, CHARGER हमारा जो है वो ओरिजिनल है, पूरा सेफ है, हमें इससे कोई शॉक लगने का खतरा नहीं होगा, बिल्कुल सेफ होगा हमारे लिए। क्या है ये सेफ है हमारा, पूरी तरह से सेफ है, हर प्रोटेक्शन देगा हमें, ठीक है। और इसके अलावा क्या होता है, इसके ऊपर लिखा हो सकता है सेल्फ डिक्लेरेशन। अगर ये सिंबल ही ना बना हुआ तो उसके अलावा सेल्फ डिक्लेरेशन सॉरी कंफर्मिंग, ठीक है, ये भी लिखा हो सकता है। इसके अलावा अगर ये सिंबल नहीं ना बना हुआ तो उसके अलावा ये भी लिखा हो सकता है। I hope friends आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। अगर आपको फिर से इसके अलावा भी आपको कोई क्वेरी रखती है ना तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करना, क्योंकि इससे हमें जो मोटिवेशन मिलता है कि हम न्यू वीडियोज़ आपके लिए बना के लेकर आएँ। Thank you friends, जय महाकाली।